Brought to you by Tecno Spark twenty series smartphones.
I'm superhuman.
Afghanistan के आतंकी जहर का दंश अब पाकिस्तान को झेलना पड़ रहा है। उस आतंकवाद को जिसे पाकिस्तान ने पाला पोसा और Afghanistan में छोड़ दिया, आज वही आतंकवाद पाकिस्तान को चूस रहा है। और इस बात का दर्द अब पाकिस्तान के राजनयिकों को देखकर उनके बयानों से साफ झलक रहा है। पाकिस्तान के राजनयिक इस समय Taliban की स्थिति से बहुत परेशान है, इतने कि उन्होंने भारत का नाम लेकर सीधी तुलना कर दी और बता दिया कि कैसे भारत से लड़ी गई जंग से ज्यादा नुकसान पाकिस्तान को Taliban के साथ जूझने में हो चुका है। Afghanistan में पाकिस्तान के विशेष प्रतिनिधि राजदूत Asif Durrani ने कहा कि पाकिस्तान को भारत से तीन युद्धों की तुलना में Afghanistan की आंतरिक स्थिति के कारण ज्यादा नुकसान हुआ है। Durrani Institute of Strategic Studies Islamabad की ओर से कार्यक्रम उभरते भू राजनीतिक परिदृश्य में पाकिस्तान पर वो बोल रहे थे। दुरानी ने इस दौरान कहा कि आतंकवाद के खिलाफ युद्ध के पीछे दो दशकों में अस्सी हजार से ज्यादा पाकिस्तानी मारे गए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अभी भी अपने मृतकों और घायलों की गिनती कर रहा है। पाकिस्तान ने आतंकवाद को सहारा देते देते अपने सैनिकों को खो दिया और आज उसी दर्द को राजनयिक बयां कर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि नाटो सेना की वापसी के बाद आशा थी कि Afghanistan में शांति से पूरे क्षेत्र में शांति होगी, हालांकि जो हुआ उससे उलट हुआ। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के बॉर्डर इलाकों में आतंकी संगठन tehrik e taliban pakistan यानी टी टी पी के हमलों में पैंसठ फीसदी की बढ़ोतरी हुई है, जबकि आत्मघाती हमले पाँच सौ फीसदी बढ़े हैं। उन्होंने आगे कहा, Afghanistan की धरती का इस्तेमाल करते हुए टी टी पी के हमले लगातार बढ़ रहे हैं, जो पाकिस्तान के लिए गंभीर चिंता का विषय है। इन हमलों में Afghanistan नागरिकों की भागीदारी एक और चिंता का विषय है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान को किस तरीके से बार बार नुकसान हो रहा है। पाकिस्तान आतंकवाद के कारण इस समय खुद घिरा हुआ है। आतंकवाद के मामले पर भारत लंबे वक्त से पाकिस्तान को आगाह करता आया है। भारत ये बार बार कहता आया है कि आतंकवाद वो सांप है जो दूसरों को तो नुकसान पहुंचाएगा ही, लेकिन उसे भी काटेगा जो उसे पाल रहा है। पाकिस्तान लंबे वक्त से आतंकवाद को पाल रहा है और इसके लिए भारत उसे बार बार चेतावनी देता आया। आतंकवाद को फैलाकर पाकिस्तान ने दूसरे देशों को नुकसान पहुंचाने की बार बार कोशिश की और आज की तारीख में वही आतंकवाद पाकिस्तान को खोखला कर रहा है। पाकिस्तान अब आतंकवाद को खत्म करने के लिए अपना माथा फोड़ रहा है। वैश्विक स्तर पर खुद को आतंकवाद से पीड़ित देश बता रहा है, लेकिन आज भी पाकिस्तान की कई जेलों में बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची इमारतों और कोठियों में वो आतंकवादी महफूज बैठे हैं, जिनकी सुरक्षा में पाकिस्तान ने अपने ही सैनिकों को लगा रखा है।
Bureau report, Bharat Tak.